ललितपुर जिले का एक ऐसा गाओ जहां ना बिजली ना पानी की सुपधा और ना ही उत्तर प्रिदेश द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाग हम बात कर रहे हैं ललितपुर जिले के बिलोग बिर्धा अंतरयफ गाओं छेंगरा की जहां ना तो बिजली है और ना ही पानी की बिवस्ता और अगर सड़क की बात करें तो ना ही सड़क है निवासियों का हाल बुरा है जहां विकास करवाने के दावे तो किये गए लेकिन धरातल पर नहीं उत्री देखिए पूरी ख़बर बरिष पत्रकार महेश पिशार सरमा की ग्राउंड रिपोर्ट में मैं इस समय बिलोग बिर्धा के गाओं छेगरा में हूँ जहां पर की महिलाएं अपनी दुख बरी समस्यां बता रही है कुछ महिलाएं को अकतन है कि मुझे साधी हुए लगवाग बीच साल हो गई है लेकिन हमें हाथ तक सरकार की सुबदाओं का किसी परकार का कोई लाब नहीं मिल रहा है ना ही हमारे गाओं में बिध्याला है ना ही आंगनवारी केंद्र है ना ही बिजली है और ना ही कोई स्कूल है ताकि हमारे बच्चों का विकास हो सके हमारे बच्चों को बिर्धा जाना परता है जो की खत्रों से खाली नहीं है चुकि हमारे घर के पास में बाई पार रोड निकला है बच्चे जाते हैं और यह सुरक्षित नहीं है हमें लगता है कि हमारा बच्चा कब सुरक्षित आ रहा है अब देखे इस गाउं की महनाओं स हम आपको बत्राते हैं कि क्या क्या समई स्यंदा है हमारा राम राजा वीटी है हम बर्दा मतलब पुष्ट चेहकरा की रहने वाली है तो आपके गाउंग एक यहां पर कोई ना ही जाते हैं गाते हैं जाते जानना पड़ता है उनके लिए बहुत दूर है मतलब इसकूल बिर्दा दूर है तो रोजाना एक्सिजेंट होती है यहां पर तो बच्चे वहां पर कहां कैसे जाएंगे चोटे चोटे बच्चे हैं लाइट नहीं यहां तो लाइट भी नहीं है कुछ नहीं है मौंबती जला कर बच्चे पढ़ते हैं दस रुपे की मौंबती दो दिन एक दिन को नहीं होती है इतनी बहुती जादा समस्या गड़वड़ेगी लाइट की तो सबसे जाना है बच्चा पढ़नी पाते हैं तो आंगे बड़ा ही नहीं रहे किसी भी बच्चा क कोई से घरामे दस हाइए श्कुल पास में चार प्भास कि शॉपाती है कोछ नहीं है हैं बच्चे दो चार तक पढ़ते हूँ और यहीं पह रहे हं हमारे अगरी के नहीं है यदि हमारे हैं और दो को मेरी बच्चों को भी रासन मिलता वह पढ़ाई भी उन बच्चों कि जो बच्चे असिक्षित हैं पढ़ने के लिए बिर्धा जाते हैं तो बाइपस लगा हुआ है तो हम लोगों को डर लगता है कि हमारे बच्चे कुछ ना जाए कैसे घर आते हैं साम तक डर लगा रहता है जाने नहीं दीती है आपका नाम क्या है बेटा हरकुमर कुस्वा हरक आंवारी भी नहीं हां आषा भी नहीं आती है अच्छा तो आपने समय स्था कार को यह बिधायक को अभशल को मंत्र जी को नहीं जानते हैं नहीं पड़े लिखें नहीं आए आपके समाज का बिधायक है तो आपने बिधायक को समझ्या नहीं बताई आपको को गई नहीं होता है आपके क्या नाम है बाई पिरें बाई को सवा अच्छा बताईए आपको क्या समझ्या है गाओगी ना लाइट या ना कलती मोड़ी मोड़ा नहीं स्कूल है ना बे मेला तांगर बाड़ी क्यों कचुल सम जीते जाओ वे जाकत मन्नुकोरी ना कचुल को नहीं सुनाद के हुझा तरिया हाँ मतारां आप बाड़ी था क्या समस्यांस गाओं जाओगी तो अमें बताईए कच्छु तो यह ना ना ला आईडिया मैं कषक्प हान्ध कर्या के काुछb आपका सुखनाम क्या है मतरम? सुहाग रानी सुहाग रानी कहती है कि भगवान की किरपासे जे का मेरा सुहाग सलामत है लेकिन मेरी साधी हुए लगबाग पचास बार सोच चुके हैं लेकि इस गाउ में सरकार की सुबदा का मुझे कोई लाब नी मिलता है ना ही हम जानते हैं इस गाउ में ना तो लाइट है ना स्कूल है ना आगनबारी केंडर है ना बिद्याला कोई यहां तक कि कोटे की दुकान भी नहीं है हम लोगों को दूर दरा तक कोटा लेने जाना पड़ता है और कोटे पर आपको मालस भी मिलता कर नहीं ना ही यहां पर लेटरिंग आ ना कुछ है लेटरिंग की स्वग्दा है सब लेटे से बहाँ पर बस पर जाती है रोट पर तो रोजणाना इकसिडरेंट होती है हमाली एक दीदी भी हती यहां पर कोई सरकारी हो जोना कुछ नहीं मिल लए और इतनी पड़ी लिखी और मर्द यहां पर कोई सरकारी नौकरी भी नहीं कोई कर रहा है आप बढ़ाएं कि छोड़ा हमें कोई बताँ इसरा घुड़ा जाओं आपके गाहों में क्या सुब्दा है सरकारी है झाले सीजी रोड़ हमारे यहां और कुछ सब्दा नहीं है previous बिद्याला नहीं ना इस बिजली नहें नबाड़ी के अंद सुछे नहीं है रासन मिलता है साही मिल्ता कर रहन नहीं है अगर लीकोंतों कोंतों डज किलो रासन्हें के उपरasan दो तो आप मंतरी जी से मिले के नहीं मिले तो देखे इस गाउं की महलाइं खड़ी हुई है पड़ी लिखी महलाइं भी है कुछ विचारी बहुएं वह बहुएं का कथन है कि हम तो यह जानते ही नहीं है कि सरकार की क्या होती है क्या लाब मिलता है हमें तो मात बोट पाने के लिए नेता से लेके अब नेता सब लों आते हैं और उनका यहीं काम रहता और कोई काम रहता इस गाउं मात रवाएं गाउं में आते हैं और बोट के लिए बोट डलने के बाद फर कोई नहीं पूछता है बोट डलन वो कहते बिधायक और मंतरी हम इस पे अचानते ना ही सब हम जानते ना इनके दौरा कोई सुबदा मिलती है हमें तो मातर योगी और मोधी का नाम लेकर बोड़ देते हैं तो माननी है मोक्मंतरी जी महोधा से ये जंतर जनाता मांग करती है कि हमारे गाउं में सारकार की सुब्दाओं का लाप पहुचाए जाए, यहां पर विध्याले खुड़वाए जाए, आंगनबाडी केंडर, यहां तक कि गाउं में मुहम्मत्ती लाल्टें जलाकर यह जी रहे हैं, यानि कि जैसे लगता है कि रामराज आ गया है, रामराज मे पढ़ी हुई है, आपका सुबनाम क्या है बहु, हमारा नाम राजा बेटी है, इनका नाम है राजा, बेटी नाम बता रहे हैं, आप कितनी पढ़ी है, यह बार्मी पास बहु हैं, लेकिन बिचारी को ना तो कोई नोकरी, ना चाकरी, मात घर की सुबनाओं से ही मतलब रहत है बिचारी को आगर इस बिद्याले को लिए तो बच्चों का विकास हो सकता है क्योंकि बगल में लगी बाइपांस रोड जिससे की खत्रे को बुलावा है खत्रे की घंटी है बच्चियां बच्चे श्कूल जाते हैं बिरदा तक लोट के सही सलामत आ जाएं माता पिता यही भगवान से बिने करते रहते हैं सरकार को भी चाहिए कि इस गाओं में एक विद्याले कुलवाए जाए आगनवाडी केंद्र तथा लाइट की भी बैश्ता की जाए दूर दराज सेरों में तो बैश्ता की जा रही है लेकिन इस छेगरा का विकास कब होगा यह एक और चिं प्राजी